हम लोग जो है जानने वाले हैं दोस्तों कि जो आपका PF का जो पैसा कटता है वो पैसा आप कैसे क्लेम कर सकते हो, और उसके लिए पैसे क्लेम करने के लिए मतलब पैसे लेने के लिए आपको जो है आईडी और पासवर्ड का ज़रूरत पड़ता है। तो आईडी और पासवर्ड आपको बनाने के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ मैं आपको एक ऐप से बताऊँगा कि यहाँ पे आप जो है अपना आईडी क्रिएट कर सकते हो। और आज की इस वीडियो का जो मतलब है वो आईडी और पासवर्ड बनाने का ही है। यहाँ पे आपको मैं और भी आगे इसके बारे में बात करेंगे कल की वीडियो में, जो कि वहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि आपको जो है मतलब पैसे कैसे क्लेम करना है और कैसे वहाँ पे आपको जो है KYC करना होता है, वो सारा चीज़ मैं आपको आने वाली वीडियो में बताने वाला हूँ। तो उससे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि यहाँ पर आपको आईडी और पासवर्ड कैसे बनाना होता है। जैसे कि अगर आपने जो है पहले से ही नंबर वगैरह सारा चीज़ दे करके रजिस्टर्ड कर लिया है तो वहाँ पे आपको जो है आईडी तो मिल जाता है, यूएन नंबर तो मिल जाता है, लेकिन आपको पासवर्ड नहीं दिया जाता है। पासवर्ड आपको खुद से बनाना होता है। तो वो पासवर्ड बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। ये जो मेरे स्क्रीन के ऊपर आप अभी ऐप देख रहे हो, इस ऐप को आपको डाउनलोड करना है। ये ऐप आपको जो है गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इसका जो नाम है दोस्तों मैं बता देता हूँ, PF money one app. तो ऑन ऐप आपको लिखिएगा प्ले स्टोर पर जा करके तो आपको ये ऐप मिल जाएगा। नहीं तो इसका जो डाउनलोड लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया हुआ है, जहाँ से आप डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को जैसे आप इंस्टॉल कर लेते हो, इंस्टॉल करने के बाद इसे आपको ओपन करना है। ओपन आप जैसे करोगे इस ऐप को तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल कर आएगा। यहाँ पर आपको पहले ऐप में साइन अप करना होगा। तो साइन है मतलब कि अपना ऐप पासवर्ड जनरेट करने के लिए गेट स्टार्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो पहले आपको मैंने जैसा बताया कि यहाँ पे आपको ऐप में साइन अप करना होगा। तो आप यहाँ पे सारा डिटेल दे देना। जैसे कि आपको यहाँ पे पहले आपको जो है अपना नाम देना होगा, जो भी आपने वहाँ पे नाम दिया होगा आप अपना नाम देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डेट बर्थ दे देना है, जो भी आपने आधार कार्ड या जो भी आधार कार्ड का जो भी नंबर वगैरह होगा वो सब दे देना। उसके बाद यहाँ पे आपको वो अपना मोबाइल नंबर देना होगा, जो कि वहाँ पर आपका मोबाइल नंबर लिंक होता है, वो वाला आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे दे देना, जो कि यहाँ पे आप दोस्तों साइन अप कर लेना है। तो यहाँ पे मैं जो है अभी साइन अप कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको जो है आगे के प्रोसेस के बारे में बताऊँगा। उससे पहले दोस्तों आपको एक यहाँ पे ईमेल आईडी से भी साइन अप करने के लिए बोला जाएगा, तो वो ईमेल आईडी आप अपना दे देना। तो दोस्तों चलिए मैं जल्दी जल्दी से साइन अप कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जैसा मैंने बता रहा था कि यहाँ पे आपको जो है गूगल आईडी भी आपसे पूछा जाएगा, तो गूगल आईडी आपको यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ पे आपको लॉगिन विथ गूगल आईडी पे आपको जो है क्लिक कर लेना है। इस पर आप जैसे टैप करोगे तो आपका जो आईडी होगा, आपका अकाउंट का आईडी, जो भी आपके मोबाइल डिवाइस में आईडी चल रहा होगा, वो आईडी से आपको यहाँ पे साइन अप कर लेना है। साइन अप करने के बाद आपको दोस्तों अपना पासवर्ड कैसे जनरेट करना है वो मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं प्लीज़ वेट लिखा हुआ आ रहा है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा वीडियो को पॉज कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे के प्रोसेस के बारे में आपको जो है बताता हूँ। तो यहाँ पे फाइनली देख सकते हो दोस्तों कि मैं नंबर आपसे जो है अभी लॉगिन करने के लिए बोला जा रहा है। तो मेरे पास तो अभी आईडी तो है, यूएन नंबर तो है, लेकिन मेरे पास पासवर्ड नहीं है। तो पासवर्ड के लिए मुझे जो है यहाँ पे क्लिक करना है नीचे की ओर एक्टिवेट यूएन नंबर पे। तो यहाँ पे जो है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप लोग जैसे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है आपको कुछ आपसे पूछा जाएगा, जैसे कि आपका जो है नाम क्या है, आपका यूएन नंबर पूछा जाएगा, वो सब आपसे यहाँ से पूछा जाएगा डेट और बर्थ के बारे में। तो यहाँ पे मैं जो है क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों एक्टिवेट यूएन नंबर पे। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मुझसे पूछा जा रहा है, पहला तो मुझसे पूछा जा रहा है कि यूएन नंबर आपको यहाँ पे देना होगा, जो भी आपका यूएन नंबर हो। उसके बाद आपका ना नाम देना होगा, जो भी आपका नाम होगा। उसके बाद यहाँ पर आपका डेट बर्थ वो देना है, जो कि आपके आधार कार्ड पर लिंक होना, वो जो आधार कार्ड पर आपका जो है डेट बर्थ होगा वो दे देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर जो भी रजिस्टर्ड होगा, जो कि आप काम करते समय दिए होंगे, आपका PF पैसा जो कट रहा होगा, तो वो आपको जो है यहाँ पे दे देना है अपना मोबाइल नंबर, जो कि उस पर एक कोड आएगा, OTP code आएगा। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा कैप्चा का, जो कि यहाँ पे आपको ये जो कैप्चा दिख रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पे आपको फिल कर देना है इंटर कैप्चा here वाले सेक्शन के ऊपर। जैसे आप इस पर फिल करोगे और नीचे में आपको जो है एक ऑप्शन दिया गया है सेंड OTP का, तो सेंड OTP पे जैसे क्लिक करोगे और वहाँ पे आपको रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर है आपका, उस नंबर पे एक कोड आएगा और उस कोड को आपको जो है फिल कर देना है। 4 अंक का कोड आएगा और उस अंक को जो है फिल जैसी करोगे तो आपका जो आईडी और पासवर्ड होगा ना, वो आपके जो है मतलब कि जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस नंबर पे सेंड हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है आईडी बनाने का तो प्रोसेस मैंने आपको बता दिया कि आपका जो आईडी है लेकिन पासवर्ड आपको नहीं पता है, तो वो सारा चीज़ यहाँ पे आप जो है बना सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको अगले वीडियो में बताऊँगा कि आपको जो है आपका अपना जो मतलब कि स्टेटस क्या है, मतलब कि आपने पैसा क्लेम किया है कि नहीं किया है। उससे पहले ये करना होता है कि आपको KYC complete करना होता है। तो KYC के लिए क्या क्या लगता है और आपको जो है उसके बाद जो है वो कितने दिन में अप्रूव हो जाता है आपका पैसा और वो कब आप पैसा निकाल पाओगे, वो सारा चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, कल के वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो को अब मैं आपको दोस्तों कल उस वीडियो को बनाने वाला हूँ, तो कल मैं आपको बताऊँगा। ये वीडियो में सिर्फ इतना ही था कि आप अपना जो है पासवर्ड कैसे जनरेट कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मैं कल मिलता हूँ आपसे नई वीडियो के साथ। तो जय हिंद, वंदे मातरम।
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.